Hello everyone, this is professor M H और आज हम लोग डिस्कस करेंगे NPO, इसके Practical Question कैसे करते हैं और वो Practical Question करने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो हम लोग को डिस्कस करना है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अगर हम लोग ने कवर कर लिया तो आपका जैसा भी Practical Question, कैसा भी डिफिकल्टी लेवल, कितना भी एडवांस क्वेश्चन अगर आया तो हम उसको प्रॉपरली कर पाएँगे। तो let's start with the what are the important points for Practical Question. तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आएँगे, जैसे डोनेशन आया, डोनेशन का क्या ट्रीटमेंट है दैट वी विल सी। आई बात समझ में? तो डोनेशन के बारे में क्या है वो हम लोग डिस्कस करेंगे। फिर सेकंड आएगा endowment fund donation. Endowment fund क्या होता है उसके बारे में देखेंगे, जो इन्वेस्टेड रहता है। Endowment fund is nothing but amount invested होता है, उसमें से हम लोग थोड़ा-थोड़ा पैसा निकालते हैं और पर्पस के लिए यूज़ करते हैं। फिर आएगा एंट्रेंस एंड एडमिशन फीस। जो भी आप किसी NPO में एडमिशन लेते हो या NPO में आप जाते हो तो एडमिशन एंट्रेंस फीस देना पड़ता है, उसका क्या कैलकुलेशन है। सब्सक्रिप्शन देना पड़ता है मेंबर्स को, उसका क्या एप्लीकेशन है। लाइफ मेंबरशिप फीस, मतलब पूरा मेंबरशिप लेना है लाइफ टाइम के लिए, तो उसका क्या इफेक्ट आएगा, एप्लीकेशन होगा। लेगेसी क्या होता है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। हॉनोरेरियम क्या होता है दैट वी विल डिस्कस। कुछ ओल्ड एसेट होंगे वो बेचेंगे NPO का, तो उसका क्या इफेक्ट आने वाला है। और अगर आपके पास न्यूज़पेपर पीरियोडिकल पड़ा है जो NPO में आता था, उसको अगर आपने सेल किया एज ए स्क्रैप, तो उसका क्या इफेक्ट आएगा, दैट वी विल सी। तो let's start with first one. The first one is donation. तो डोनेशन अगर आपको मिला तो डोनेशन क्या होता है, अपने फ्री विल से कोई देता है without any expectation in return. तो डोनेशन दे दिया, तो डोनेशन कैश में भी हो सकता है और काइंड में भी हो सकता है। तो या तो आपको कैश में मिलेगा या तो काइंड में मिलेगा। तो दो टाइप का डोनेशन होता है, एक स्पेसिफिक डोनेशन और एक जनरल। नाम से ही पता चल रहा है स्पेसिफिक, तो ये डोनेशन आपको स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज करना है। तो स्पेसिफिक डोनेशन को आप कैपिटलाइज करोगे। अगर कोई एसेट खरीदने के लिए आपको स्पेसिफिक डोनेशन मिला कि भाई आपको ये बिल्डिंग खरीदनी है NPO के लिए, स्पेसिफिक डोनेशन, तो उसको कैपिटलाइज कर दो, ठीक है। और जनरल डोनेशन मिलता है कि आप वो कोई भी पर्पस के लिए यूज़ कर सकते हो, तो आप उसको credit side of income and expenditure लिखेंगे, ठीक है। तो ये अपना जो थ्योरी पार्ट चल रहा है इसमें थोड़ा कंफ्यूजन आपको आ सकता है समझने में कि सर ये थोड़ा थ्योरी है तो समझ में नहीं आ रहा, प्रैक्टिकल में समझेगा। तो एज ऑफ नाउ सिर्फ थोड़ा सा ध्यान में रखो कि डोनेशन क्या होता है। डोनेशन दो टाइप का होता है, बस इतना भी ध्यान में रख दिए तो आपके Practical Question ईजी हो जाएँगे। बाद में उसका application we will see in the Practical Question, okay.
Next one is endowment fund donation. Endowment fund donation मतलब आपका फंड है जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड है, उसमें आपने डोनेशन दिया, तो उससे जो भी इनकम आता है हम लोग स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज़ करते हैं। और उस फंड में अगर आपने डोनेशन दिया तो वो स्पेसिफिक फंड में हम उसको ऐड करेंगे और जितने भी उसके रिलेटेड एक्सपेंस है उसको माइनस करेंगे। अब देखो कंफ्यूजन आ जाता है, सर समझ में नहीं आया कि what do you mean by endowment and what do you mean by donation of endowment fund donation. तो मैं सिर्फ यहाँ पे आपको एक ही चीज़ बोलूँगा कि एंडोमेंट फंड क्या होता है, ये ऑलरेडी इन्वेस्टेड होता है, वहाँ से इनकम आती जाती रहती है, आती रहती है, तो उस इनकम को हम लोग स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज़ करते हैं। और उस डोनेशन अगर उस फंड के लिए आया तो उस फंड को हम लोग स्पेसिफिक फंड में ऐड कर देते हैं और उसके जितने खर्चे हैं वो सब उसमें से माइनस कर देते हैं related to that endowment fund donation. आई बात समझ में? यस और नो? अब नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे एंट्रेंस और एडमिशन फीस। अब एंट्रेंस और एडमिशन फीस है, ये तो मेंबर को देना पड़ेगा। तो अगर स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज है तो आप उस एंट्रेंस और एडमिशन फीस को उस स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज करेंगे, लेकिन अगर जनरल है तो सीधा उसको कैपिटल फंड में कैपिटलाइज कर दोगे। तो याद रखना, अगर एंट्रेंस फीस आया तो कैपिटल फंड में क्या करने का, ऐड करने का। लेकिन बोला है कि ये भाई एंट्रेंस और एडमिशन फीस एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज होना है तो वो पर्पस को यूज करो। आई बात समझ में? एकदम सिंपल है, कुछ नहीं। ऐसा होता है ना, अभी जैसे एग्जांपल के तौर पे आपके पास सौ रुपया है, सौ रुपये में से पचास रुपया आपको ट्रैवलिंग का है और पचास रुपया आप कुछ भी कर सकते हो। तो जो पचास रुपया है that is your travelling purpose, तो वो ट्रैवलिंग के लिए ही यूज होगा। बाकी पचास रुपये का आप ट्रैवलिंग भी कर सकते हो या कुछ नाश्ता भी कर सकते हो या कुछ और खर्चा भी उससे कर सकते हो। आई बात समझ में? Next is subscription. Subscription is the most important. आप कौन से भी लेवल पे अगर एग्ज़ाम दे रहे हो, सब्सक्रिप्शन का क्वेश्चन आता ही आता है और सबसे ज़्यादा बच्चे लोग को कन्फ्यूजन इसी में होता है। और मैं आपको बता दूँ, ये जो सब्सक्रिप्शन का क्वेश्चन इसमें आएगा, इट इज़ वेरी सिंपल। मैं आपको उसका लॉजिक बताऊंगा, लॉजिक से सॉल्व करेंगे तो it would be very easy. ठीक है, तो सब्सक्रिप्शन जो होता है ये अमाउंट होता है जो ऑर्गेनाइजेशन को पे किया जाता है by its member on regular basis. It can be collected by organisation, monthly भी हो सकता है, क्वार्टरली भी हो सकता है और ईयरली भी हो सकता है। फिर बोला है कि it is a revenue to the organization, therefore it is credited to income and expenditure. तो ये जो सब्सक्रिप्शन है, अब ये समझने के लिए आपको मैं बता दूं कि आपके घर में अगर केबल टीवी है या कुछ भी है, डिश टीवी है, उसका आप सब्सक्रिप्शन देते हो कि नहीं देते हो? पाँच सौ रुपया, हज़ार रुपया पर मंथ होता है कि नहीं होता है? That is subscription. तो वो आप मंथली भी भर सकते हो, क्वार्टरली भी भर सकते हो और ईयरली भी भर सकते हो, लेकिन ये रेगुलर बेसिस पे भरना पड़ता है कि नहीं करना पड़ता है? और वो क्या होता है, इनकम हो जाता है। ऑर्गेनाइजेशन के लिए क्या है, इनकम है, रेगुलर बेसिस पे आ रहा है ना, जो चीज़ रेगुलर बेसिस पे आएगा वो इनकम बन जाएगा, इसलिए उसको क्रेडिट किया जाता है। आई बात समझ में? तो this is all about the subscription. Next दिया है लाइफ मेंबरशिप फीस, अब नाम से ही पता चल रहा है कि ये भाई लाइफ में एक ही बार पे कर रहे हो, रेगुलर नहीं है। रेगुलर है तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर, और अगर कैपिटल टाइप में कैपिटल रिसिप्ट है तो कैपिटल फंड में ऐड कर देना है। नेक्स्ट लेगेसी। लेगेसी, लेगेसी का मतलब क्या होता है, जैसे कोई बंदा है उसकी डेथ के बाद उसकी जितनी भी प्रॉपर्टी है वो उसकी पूरी लेगेसी बन जाएगी। तो ये क्या होता है, it is the amount received by organisation as per will, वसीयत के हिसाब से after the death of a person. तो किसी ने विल बना के गया कि मेरी डेथ के बाद ये पूरा का पूरा पैसा नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन में चला जाना चाहिए, तो that amount is called legacy. आई बात समझ में, यस और नो? नेक्स्ट दिया है अगर वो कैपिटल रिसिप्ट है तो एडेड टू कैपिटल फंड। अब इसके अंदर क्या होगा कि ये जो पैसा मिलता है ये तो एक ही बार इंसान मरेगा और उसका जो भी पैसा मिल रहा है वो उसकी वसीयत के हिसाब से मिल रहा है, तो वो कैपिटल रिसिप्ट में ही आएगा, रेगुलर बेसिस पे नहीं काउंट होगा। तो इसको इसलिए क्या करने का, कैपिटल फंड में ऐड करने का। नेक्स्ट है हॉनोरेरियम। हॉनोरेरियम का मतलब क्या होता है? हॉनोरेरियम का मतलब होता है कि कोई बंदा है जो NPO के बाहर का है और NPO में आके कोई सर्विस दे रहा है, तो उसको NPO क्या देती है, हॉनोरेरियम देती है। तो amount paid to a person for providing service to NPO and who is not the employee of the NPO. NPO का एम्प्लॉय नहीं होना चाहिए, कोई आउटसाइडर होना चाहिए जो इसको ये सर्विस प्रोवाइड कर रहा है। नेक्स्ट दिया है सेल ऑफ फिक्स्ड एसेट्स। अभी आपको पता है फिक्स्ड एसेट सेल करेंगे तो जो प्रॉफिट लॉस होगा वो इनकम एंड एक्सपेंडिचर में जाएगा। तो जो भी है कैपिटल रिसिप्ट है, क्योंकि एक बार एसेट बिकेगा, उसके ऊपर जो भी प्रॉफिट या लॉस होगा वो हम लोग रिकॉर्ड करेंगे कहाँ पे, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। And last part, treatment of sale of old newspaper, scrap है, तो ये आपको क्रेडिट साइड में इनकम एंड एक्सपेंडिचर में डालना है। बोलने का मतलब है यहाँ पे हम लोग का ये एंड होता है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, आपको सिर्फ इसको एक बार गो थ्रू करना है। आपको ये तो पता हो कि लेगेसी वर्ड क्या है, आपको ये तो पता हो हॉनोरेरियम क्या है, आपको ये तो पता हो कि ओल्ड न्यूज़पेपर पीरियोडिकल बेचते तो क्या होता है। अब इसका प्रैक्टिकल मैंने बता तो दिया इधर, लेकिन आपको Practical Question करेंगे तो और समझ में आएगा। लेकिन एज ऑफ नाउ ये वीडियो से आपको ये समझ में आएगा कि NPO कर रहे हैं तो ये सब आइटम आने वाले, और ये सब जब आइटम आएँगे इनका जो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन होगा that we will see in the practical question. ठीक है, तो next video onward we will start with the full practical question calculation वाले, दैट वी विल सी। लेकिन बाय द टाइम आप जितने भी वीडियो अभी हो चुके हैं उनको गो थ्रू करो, और अगर आपने एक चीज़ नोटिस की होगी मेरा वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं होता, 10 मिनट के अंदर होता है, तो आप उसको थोड़े-थोड़े टाइम के बाद देख सकते हो और अपना कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हो। तो ये चीज़ें आप देख के आओ, फिर हम लोग Practical Question के ऊपर जंप करेंगे तो हमें समझ में आएगा। ठीक है, तो by the time you just go through it, कुछ डाउट आएगा तो please comment and please like and subscribe for more videos. Thank you.